तो अब जर्मनी ने भी भारत का साथ देना छोड़ दिया है क्योंकि भारत ज्यादातर इंजन के पार्ट्स और भारी भरकम इंजन जर्मनी से खरीड़ता है। लेकिन जर्मनी ने भारत को इंजन देने से मना कर दिया है। भारत में अर्जुन टैंक में जर्मनी का इंजन का उप्योग किया जाता था अब जर्मनी ने इंजन देने से मना कर दिया है। और जर्मनी ने कहा आने वाले 48 माह तक भारत को इंजन एक्सपोर्ट नहीं कर पाए है क्योंकि इसका जर्मन इंजन बहुत शक्तिशाली है। जिसके कारण ज्यादातर देश जर्मन से इंजन एक्सपोर्ट करते हैं, जर्मन के द्वारा बनाया गया इंजन पावरफुल होता है। और उसमें high quality का component होता है, जिसके कारण भारत और अमेरिका समेट दुनिया के इंजन ने कबजा जमा रखा है यहां तक कि भारत और अमेरिका में defense sector made tank और weapon इस्तिमाल किये जाते हैं इसमें से जर्मनी से खरीदे जाने वाले इंजन का इस्तिमाल किया जाता है हाल ही में एक ऐसी खबर निकल कर आए है जिसमें ये बताया गया है जर्मनी ने अर्जुन टैंक में इस्तिमाल होने वाले इंजन को देने से 48 माह के लिए मना कर दिया है लेकिन इसका क्या रीजन है भारत को साफ तोर पर नहीं बताया गया है लेकिन भारत 48 माह तक इंतजार नहीं कर सकता इंजन के मामले में सेल्फ डिपेंडेंट होने की तयारी शुरू कर दी है अब भारत अर्जुन टैंक में इस्तिमाल होने वाले इंजन को भारत में डेवलप करने जा रहा है क्योंकि अर्जुन टैंक को बनाने का प्रोजेक्ट शुरू किया गया था जर्मनी से इंजन की सप्लाई न होने के कारण काफी ज्यादा स्लो हो रहा है और भारत इतना इंतजार नहीं कर सकता इसी कारण भारत ने अर्जुन टैंक में इस्तेमाल होने वाले इंजन को बनाना शुरू कर दिया है इसके अलावा भारत में टैंक में इस्तेमाल होने वाले engine manufacturer नहीं हो पा रहे हैं तब तक इसके लिए भारत की LNTDRDO American Company से engine खरीदने का काम करेगी जिसके लिए भारत के Defense Group की तरफ से अमेरिका की कुछ कमपनियों से बातचीत हुई है लेकिन जर्मनी ने engine supplier से मना किया है ये भारत के लिए काफी चिंता जनक है क्योंकि भारत में सबसे अधिक ताकतवर और दमदार एक अरजुन टैंक है जो कि ये अरजुन टैंक रेगिस्तान में चलते हैं और ये दुश्मन क अमेरिकी कमपनी से engine खरीदने का दावा किया है अगर भारत के अरजुन टैंक प्रोजेक्ट की बात करें तो साल 2021 में रक्षा मंत्राले ने भारतिय सेना के लिए 118 युद्धक टैंक अरजुन MKAK का हैवी वीकल फैक्टरी चेनने को इसका ओरडर दिया है ये ओरडर 7523 करोन रुपे का है हाला कि engine के उपलब्धता के कारण इन टैंकों की delivery टाइम पर नहीं हो रही है इन टैंकों के बाकी हिसों का निर्मान भारत में होता है जबकि जर्मनी engine की supply होती है और company ने order पूरा करने के लिए काफी वत का समय दिया है जिसके लिए निर्धारे delivery के लिए चु प्रोजेक्ट में शामिल थी और कमाल की बात यह है economy time के report के मुताविक DRDO ने इन टैंक्स में युज होने वाले engine का स्वदेशी समाधान करने में जूर चुका है हाला कि इसके लिए थोड़ा time लग सकता है लेकिन यह सम्हव बिलकुल भी नहीं है पिछले साल 2023 के और इसलिए जर्मनी ने अमेरिका को सस्ते दामों में अर्जुन टैंक का engine देने की बात कही थी लेकिन जर्मनी ने कुछ समय पहले जो गलती की थी वही गलती फिर से दो रह दी है जिसके कारण भारत ने दोबारा से engine import के लिए अमेरिका की तरफ अपने रूप को मोड लिय है बाकी आपको क्या लगता है कि जर्मनी भारत को engine supply ना करे तो भारत अच्छी quality का engine बना सकता है या नहीं अपनी राय कमेंट में जरूर बताएं और भारत खुद अर्जुन टैंक में इस्तिमाल होने वाले engine की तयारी शुरू कर चुका है इसके लिए इस वीडियो को एक लाइक करके अपने मित्रों तक शेर करे ताकि उन्हें भी जानकारी मिल सके इसी तरह और भी knowledgeable वीडियो देखने के लिए चैनल को subscribe जरूर करे धन्यवाद